ओए गाईस मैं रेड़ी हो गयो हूँ इस शाम का टाइम है फास बज़े फास दास हो रहे हैं तो मैं तेनी सिंपल हन्याम्ट अरह लिख दारे हैं घूम लो थोखेलो कोई बहुत जा रहे हैं आप लोगोने देखा वहाना एक का प्यार को तन का में रहे एक वह है क्या बोलते हैं इसको शोल्डर कट है गया उस्टोडर कटे। मैं भूली जाते हैं और शोल्डर यह पूरा एक गना फ्रोग टाइप में टॉप है एंड नीचे में लेंगी ना लिया तो गुरुदारे जा रहे हैं नहीं इस तदीके का यह लबाजू भी है और नहीं भी है ऐसा बला है पहले मैं ऐसे कपड़े नहीं पहनती थी मैं ऐसे मि अधर से आथ उठारे हैं दो कुछ देख रहा है या ऐसा सरफ यहीं से यह कट है सरफ यह शोल्डर पैसे तो चलते हैं टैनी को मैंने फ्रॉग डाला हुआ है और हनी को मैं नॉर्मल से उसके जिन्स और शॉर्ट डाले हूं उसके अलो लो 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 अलो लोले हां बनाज है और बनाज है, बसके यहीं बढ़ीज प्रॉट प्रेश्या नॉस्यां के लिएज़ उज जग बास्तों है विए बार्ख अर्षग जजकल अर्षग लगल अर् graph तो प्रेंट्स आज में आप लोग किसा शेयर करने जा रहे हूं मामा अवर्थ हनी मलाई फेश वोर्स एंड हनी मलाई ओयल फ्री फेश मौशराइजर तो पहले हम बात करेंगे हमारे फेश वोर्स की तो यह काफी जादा मतलब मैं इसका फ्रेग्रेंस की बात करूँ तो गाइस मैंने यूज के बहुत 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 अच्छा इसका फ्रेग्रेंस है फोर यह नरशिंग गलो देता है मेड सेफ है डर्माटालोजिकली टेस्टेड है और सूट ऑल स्किन टाइप है तो आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं और विद हनी अन मलाय के साथ है एग लिए फ्री होते हैं यह मेड इंडिया होता है मामा जो ब्राण्ड है अन प्लास्टिक पोजिटीव या रस सैकल देंड वी यूज थे यहां पर देख सकते हैं जैंटली टीन थेन थन हनी हैं इसमें मैंने आपको बताया कि यह SLS, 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 Sult and Sulfates and Pethalates and Silicon तो आप इसको यूज कर सकते हैं and मैं एक और चीज आपको बता दू कि इनका मामाइट का तो एक और शीज मैं बता दू मामाइट ने खुद का एक अपना एप भी लाँच कर दिया है तो वहाँ पे जाके आप और अर्ली जो भी ओफर चल रहे हैं वो भी ले सकते हैं and स्क्रीन पे जो कूपन कोट देख सकते हैं इसको अप्लाइ करने पे मामाइट.in पे आपको 20% डिसकाउंट और मिल साएगा and जो वेबसाइड मैं शो कर रही हूँ इन वेबसाइड पे यह अ मॉश्यराइजर के अगर हम बात करते हैं तो मॉश्यराइजर आप देख सकते हैं ओईल फ्री मॉश्यराइजर है यह विद हनी एंड मलाई for nourishing glow made safe dermatologically tested suit all skin type होते हैं इनके products यह मेरे को बड़ा सही सा लगता है एक and अगर आपके nearby store पे भी available नहीं है तो आप मुझे comment कीचे अगली shopping तक आपके nearby store पे भी हो जाएगा and ममा के कोई भी आप order करते हो ना तो आपके एक order से यह plant जो है वो लगाते हैं and उसका geolocation and picture आपको send करते हैं तो यह एक बहुत best part है इस चीज का मुझेराइजर मतलब महमात वालों का तो मुझेराइजर के हम ingredients वगरा की देख लेते हैं तो non-gracy है मुझेराइजर honey helps करता है जो आपकी skin होती है उसको nourishing गेंडे में मलाई गिप्स मतलब मलाई जो होती है वो देती आपको healthy glow and आप नॉर्मली तरीके से इसको apply कर सकते हैं crutely free होते हैं vegan free होते हैं यह products we are recycled more plastic than we used है जैसे कि मैंने आपको बताया so आप आए कर सकते हैं link मैंने description में देही दिया है इनका सारा so just check it out and thank you so guys हम लोग यहां पर पहुच चुकिए हैं गुजदारे में और टैनी को नहीं पता था कि जूते पैन में के ऊपर नहीं चड़ते हैं फिर बाद में में को धहना है कि जूते भी साइड में वहां पर ही जमा होते हैं बेकार में तैनी को जो घांट दिया बूल दिया कि यहां पे चपर प hist पढ़न नहीं जाते हैं अजक Euch कोरी और चकांदना बडरा को दिक्शा हुकिता है कि फोटो नहीं ले सकते यह नीकर सकते ऐसा क्ट् allons जादा हैं कहीं भी जा रहें ले ले जैए शायद कोई कारण रहा होगा इसलिए यह लोग ऐसे करते हैं और अब फोटो अब जादा आप नहीं कर सकते हो अंदर में नहीं ले सकते हो यहां बाहर खड़े हो तो भी सर डख के आपको फोटो लेना है वैसे नहीं लेना है बहुत किसी प्ला बीजार में भी नहीं लेने दे रहे हैं इतो कि जो भी ओवा जैसे भी दर्शन वा हो गया हनी को मैं यहां से ले जारी तो इसको बड़ा अच्छा लग रहा है तो यह चीज अना फर्स टाइम है ऐसे कि पहले शायद वो कभी ऐसे गया भी यह और यह काफी अच्छा लगता है बना एक हनी को शायद पानी फाणिस निकल लृब сटेंड को पहली वारी कि ऐसे कुछ गया तो वह भी जूभी शूश थी और अंधर में भी और जब बैख चभ रहे थे वहां से ट्बी महां प्ली बना कर दिया कि नहीं लेना है शुवादार किने एक और जन थे उन पर बहुत मितलब बुरी तरह से उनको डांट दिया कि समझने आ रहा मैंने तो खेर पढ़ा नहीं था बाद में में को पता चला जब उन्होंने बोला कि मत लीजी लेकिन मैं देख रही थी और लोगों को बाहर में भी लेने से मना कर रहे थे कि नहीं हो इसे लगेना है और ऐसे नीगे आन है पट हम लोग गये दर्शन करने देखने तो करके हो गया हमारा कर क्याओं यहां पर हम ले सकते थे यहां पर लिया था लोगों ने और यहां पता नही था पहले ले लिया था तो हनी था मैं थी तैन थी और सिंक्र läh governments बस हम चार हुई थे और कोई था भी नहीं तो यहां पर आके मुझे पैता चला कि यहां पर भी यह लोग मना कर रहे हैं जब कि बहुत दिन से बच्चे कहीं गई नहीं है और कुछ मतलब मौका ऐसे हैं जाए करें कुछ भी नहीं हो पा रहा है इसलिए मैं लेके गई थी मैं लेके चलते हैं घुम के आजेंगे बच्चे तो बस हम लोग में कल गए थोड़ा सा घुम के आजेंगे तो हम लोग एक धंटे में आ गए थे वापस पिछकारी बगर जैसे हो लिए तो देखने में लग प्लास्टिक बेख रहे हो और फिर उसके बार मैंने इसको बहलाया है भी देखते हूं लेके होंगे इतना में हो तो नहीं दिलाओंगी मतला बजट में दिलाना जीए ठीके दिलाओ हो ली एक पर आती है लेकिन इतना नहीं है क्या आपका ओगे तो अभी बनने हैं आलू के पराठे और राइता मुंदी का तो वस यह खाएंगा भी हम हनी आप खाऊ है हां चलो तो यहां पर देखे हो ली चल रहे है और मैं आपको बहुत लेट यह व्लॉग दे रही हूं मतलब मेरी कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता है कि मैं टाइम ली चीज है दे नहीं पाती हूं मै मैं आपको हर बार ही बोलते हुआ हाँ टू डेज में दोंगी लेकिन हो ही नहीं पा रहा है में इसे तो यहां हो टहन हो गया सेकंद दे मौर्णिंग है मतलब सेम दे मौर्णिंग में यहां पर देख सकते हैं बच्चे आए कर लल लगाने यह बच्चे वह जब में बहुत म क्या बोलू हुआ और मैं जब भी यहाते हूं मेरी स्कीन क्ожд producer को पूरा नाष्ट ग्रागा के रख रहते हैं चब्लक् di, Short बना देते ओयलिंग करके और सबने वाइट टीशिट डाली है अज हम सबने मैं अपने और टैनी के हनी की लेकर आई थी तीनों की वाइट टीशिट थी यहां पर देखिया हनी को भी गुलाल लगाया सबने मतलब सरिफ माथे पर लगाया उसको मैंने मना गर दिया थी साधा कभी किसी को हरकिसी को मना नहीं कर सकते हैं तो जिस अंत्रशल शग्या लगा दिया तो मैंने हाथ से साफ भी करती गई थाकि कि जिसको बुरा म Jáई ना लगे और मेरा बच्चा भी सेफ रहे कहरे ईसा तो कुश्चन हो शरी कि छिए अबर आएज़ बहुनियुरह में नहीं लोग सहूत रूज है और उनी स्यूत-पर्म पश्या स्वारी उपहुत भी टारीके से। डीजे ये डन्स और बाकी लोग जो इनको पीना खाना है जो लोग मतलब हैं लड़के लोग पीते खाते हैं बहुत गंदे तरीकस होते हैं तो होती है कुछ चीज ऐसी थे बस मैं यहां पर छोटी-चोटी क्लिप्स ले पाई हूं वही लिया और बाकी का जो बाद में हुई हो ली वो तो मैं ली नहीं हूं इसमें क्लिप्स क्यूंकि यह तुछ वेका हैं जब गुलाल लागते हैं जो कलर वाली हुई थी ना उसके ब जैसे के माई जून के ठंड वो गर्मी पड़ रही हो इतना बहां का बहुत तेज धूप तेज दूप तेज लेकिन शाम में ऐसा वेदर चेंज हुआ ऐसा वेदर चेंज हुआ एकदम थंडा एकदम थंडा बहुत थंडे हो गया तो यह यहां पर डान्स वांस और यह सब आए थे सारे लोग इसमें सो इसी के साथ में अपना वीडियो एंड करती हूं मिलते हैं अगले वीडियो साथ अब तक के लिए बाए कैसा लगा आपको वीडियो मुझे